नमस्कार दोस्तों, आप सबका मेरे YouTube channel पर स्वागत है। आज हम बी.ए फाइनल ईयर में शामिल उत्तराखंड का हिंदी साहित्य पुस्तक की कविता apneapnebaghkivyakhya करेंगे। इसके लेखक उत्तराखंड के सुप्रसिद्ध साहित्यकार leeladharjaguri जी हैं। व्याख्या से पूर्व हम जगूड़ी जी का परिचय व महत्वपूर्ण रचनाएं जान लेते हैं। leeladharjaguri का जन्म 1 जुलाई 1940 ईस्वी को टिहरी गढ़वाल जिले के धंगड़ गांव में हुआ था। वे वर्तमान में देहरादून में रहते हैं। leeladharjaguri जी ने शिक्षक की नौकरी की और उसके बाद उत्तर प्रदेश सूचना विभाग में अधिकारी रहे। उनकी कविताओं में अकथित और अज्ञात की भी अनुभव मिल जाते हैं। हर बार कविता की एक नई प्रजाति को जन्म देने की आकांक्षी और आधुनिक संस्कारों के इस कवि ने छोटी बड़ी कई कविताएं लिखी हैं। अब हम इनके कविता संग्रह जान लेते हैं। ये परीक्षा की दृष्टि से अत्यधिक महत्वपूर्ण है। इसमें शामिल है शंखमुखी शिखरों पर, इस यात्रा में नाटक जारी है, रात अब भी मौजूद है, बची हुई पृथ्वी भय में शक्ति देता है, घबराए हुए शब्द, अनुभव के आकाश में चांद, महाकाव्य के बिना, खबर का मुंह विज्ञापन से ढका है, ईश्वर की अध्यक्षता में कविता का अमर फल। इन्हें प्राप्त सम्मान इस प्रकार है। साहित्य अकादमी पुरस्कार, इन्हें यह पुरस्कार अनुभव के आकाश में चांद के लिए उन्नीस सौ सतानबे में प्राप्त हुआ था। पद्मश्री सम्मान, रघुवीर सहाय सम्मान, भारतीय भाषा परिषद सदल सम्मान, नमित पुरस्कार, आकाशवाणी पुरस्कार, व्यास सम्मान। जगूड़ी जी को 2018 में 28वां व्यास सम्मान दिया गया के के बिरला फाउंडेशन की ओर से। यह इन्हें मिला इनके कविता संग्रह जितने लोग उतने प्रेम के लिए। अब हम आगे इनकी कविता apneapnebaghkivyakhya कर लेते हैं। जवान होती लड़की को और जवान होते लड़के को बाघ उठा ले गया अंधेरे में एक दूसरे का बाघ। दोनों के सिर पर बहुत दिनों से आत्मविश्वास के उल्लू मंडरा रहे थे। चौगुनी चौकन्नी आंखों वाले लाल नीले झबरीले रात्रिचर दुर्लभ उल्लू, जो अंधेरे में ही देख पाते थे आईने के बिना भी। लज्जा से लाल, दुख से सांवले और अनचखे स्वाद के सुख से विभोर अपने सुलहले मुख। कोई नहीं कहता उनके भागने को प्रेम में भागता, कोई उस नरभक्षी का नाम नहीं लेना चाहता जिससे प्रेम करते हैं। जिनकी शब्दावली ज़्यादा सामाजिक है वे इज्जत पर हमला कहते हैं उसे। एक पेशेवर पंच ने कहा, प्रेम तो भाईचारा था जो उन्होंने तोड़ दिया, यह तो शुद्ध बदमाशी हुई। उम्र के साथ सबके भीतर अपने अपने बाघ पैदा हो जाते हैं। दिली झपटों के बीच वे किसी को भी जंगल में उतार देते हैं। शोर में फंसे नागरिक एकांत के जंगल में कोई नहीं सुन पाता उनका गर्जन।
इस काव्यांश में कवि ने सामाजिक यथार्थ का वर्णन किया है। बाघ से तात्पर्य है इच्छाओं से। मनुष्य की ऐसी अनगिनत इच्छाएँ होती हैं जो कभी पूर्ण नहीं होती। बाघ का तात्पर्य कवि ने वही लिया है। सभी की इच्छाएँ अलग अलग होती है, उसी का वर्णन लेखक करते हैं। और वर्तमान में जो युवा पीढ़ी है, उसकी इस कविता में उनके प्रेम को माध्यम बनाया गया है। कवि कहते हैं कि एक लड़की और एक लड़के को बाघ उठा ले गया, यानी कि दोनों की इच्छाएँ एक दूसरे पर हावी हो गई। अर्थात यहाँ पे इनके प्रेम पर बात की गई है कि वर्तमान युवा पीढ़ी किस और उन पर जो वर्तमान युवा पीढ़ी है, उन पर किस प्रकार प्रेम का आत्मविश्वास छाया हुआ रहता है। आगे कवि कहते हैं कि रात्रिचर दुल्ला बुल्लू जो अंधेरे में ही देख पाती थी आईने के बिना भी। कहने का तात्पर्य है कि रात्रि में भ्रमण करने वाली जो विशेष प्रजाति के ये उल्लू थे, यहाँ कवि उन युवा होती लड़की और लड़की की बात कर, बात कर रहा है जिन्हें बाघ उठाकर ले गया है, यानी कि इच्छा रूपी बाघ। वे अंधेरे में भी बिना किसी आईने के भी देख लेते थे कि सामने वाले का मुख लज्जा से लाल है या दुख से सांवला पड़ा हुआ है। एक दूसरे के भाव का अनुभव करते हुए एक अव्यक्त या अनचाहे सुख से आत्मविभोर होकर प्रेम में अपना स्वर्णिम भविष्य की कल्पना में वो डूबे रहते थे। कवि कहता है कि आ, समाज में कोई भी उनके प्रेम को स्वीकृति प्रदान नहीं करता है, कोई भी समाज के ठेकेदारों रूपी नरभक्षियों का नाम नहीं लेना चाहता, जिनकी नज़रों में प्रेम की कोई अहमियत नहीं है, उनके शब्दों में प्रेम करना समाज की इज्जत पर हमला करना है। आगे कवि कहते हैं कि पंचों के प्रेम में तो भाईचारा होता है, उन दोनों ने उन भाईचारे को तोड़ दिया है, अर्थात पंचों की दृष्टि में दोनों का प्रेम अमान्य था। आगे कवि कहते हैं कि उम्र के साथ ही सबके अंदर अपने अपने इच्छा रूपी बाघों का जन्म होता है। ये इच्छा रूपी बाघ उन्हें किसी भी दिशा में ले जा सकते हैं, उन्हें पदभ्रष्ट कर सकते हैं, युद्ध की ओर ले जा सकते हैं और प्रेम में भी डाल सकते हैं। इन बाघों की आवाज़ शोर के जंगल में कोई नहीं सुन पाता और बाघ पुष्ट होता जाता है। तब समाज के नरभक्षियों की आंखों में खटकने लगता है। फिर पता नहीं किसके भीतर का बाघ किसके भीतर के बाघ को कहीं ले जाकर मार डाले। दोस्तों, यहाँ पे विशेष यही है कि कवि ने सामाजिक यथार्थ को प्रतीकों द्वारा सूक्ष्म रूप से अभिव्यक्त किया है। प्रेम तत्व तो मनुष्यता की धुरी है, सामाजिक दृष्टिकोण से वर्जित है। यहाँ बाघ और कोई नहीं, हमारी कभी न समाप्त होने वाली इच्छाएं हैं। आगे देखते हैं।
बड़े पहाड़ के पीछे छोटे पहाड़ के बगल में जो और पहाड़ बड़ा पहाड़ तिरछा होकर खड़ा है, जिस पर पूरे गांव से छिटके दो घर अलग से दिखते हैं, एक गांव के ऊपर एक गांव के नीचे। इस बार उन दो घरों से निकले हैं दो बाघों की दहाड़ को दबोचते युवा प्रेम की नदी। घोर अंधेरे में एक जोड़ा सरमाए गरमाए उल्लुओं ने नदी पार की पहाड़ों को लाघा। पहली बार कहीं पहुंचकर कल दोपहर भी बस पकड़ पाएंगे, शायद परसों शाम कहीं जाकर बैठ पाएंगे रेल में। अंधेरा पाक पार करते ही स्वाधीनता की शहद में लिपटा चांद उन दिखा उन्हें। आधी रात से कुछ पहले जो दे पाया उनका साथ, दूसरा पाक पार करने में काम आएगी चांदनी। उन्हें शाम से ही जरूरत थी उस बारह सिंगे की जो भले ही चांद पर विचरता हो पर बाघ से न डरता हो, और जो बर्फ से मैं सिहरती पीठ से धूप को न गिरने दे, और पीछ पीछे जिस रात निकले वे उस रात की कहाँ सुबह होने को हो। रात में छोड़े हुए गांव का भी सवेरा हुआ है, सुबह के उजाले में फैल गया एक वाक्य। प्रस्तुत काव्यांश में कवि leeladharjaguri जी ने प्रेम में डूबे लड़का लड़की के परिवेश और उनके प्रेम को बचाए रखने की कोशिश को अभिव्यक्त किया है कि किस प्रकार उन्हें अपने अपने बाघों को दूसरे बाघों से सुरक्षित रखने के लिए घर छोड़कर चुपचाप भागना पड़ता है। कवि कहता है कि लड़का और लड़की का परिवेश अलग अलग था। उनमें से एक उच्च वर्ग का था, एक गांव के ऊपर एक गांव के नीचे। उनके परिवेश को कवि ने बताया है कि एक उच्च वर्ग से था, दूसरा निम्न वर्ग से, लेकिन उनके युवा प्रेम के प्रवाह ने बाघों की परवाह करते हुए अपना रास्ता स्वयं तलाशा था। एक रात के अंधेरे में उन दो, दोनों ने घर छोड़ दिया। नदी पहाड़ों को पार कर वे गांव की सीमा के बाहर आए। उन्होंने शहर की ओर एक जाने वाली बस पकड़ी और लंबा सफर तय करते हुए अपने गंतव्य पर पहुंचे। फिर रेल का लंबे के लंबे सफर के पश्चात उन्हें आज़ादी का अनुभव हुआ। भाव यह है कि दोनों ही अपने परिवेश से बहुत दूर चले आए थे, जहां कोई सामाजिक प्रतिबंध उन पर लागू नहीं होता था। लंबी यात्रा में उनके परस्पर विश्वास चांदनी और चांद ने भरपूर साथ दिया। वे चाहते थे कि उन्हें ऐसा कोई मजबूत साथ मिले जो बाघों से बचने में उनकी सहायता कर सके, सुख दुख में उनकी आड़ बन सके। पता नहीं उन्हें एक साथ मिला होगा या नहीं, लेकिन उस अंधेरी रात की सुबह हुई तो सबके मुख पर एक ही वाक्य था। वह वाक्य क्या था कि उन दोनों को बाघ उठाकर ले गया है, अर्थात इच्छा रूपी बाघ। वहाँ प्रेम करना वर्जित था, वर्जनाएं तोड़ने पर उन्हें नरभक्षी बाघों का भोजन बनना पड़ता था। दोस्तों, आप समझ ही गए होंगे कि कवि ने सांकेतिक रूप से लड़का लड़की की सामाजिक और पारिवारिक स्थिति को स्पष्ट किया है। स्वतंत्रता के लिए उन्हें संघर्ष करना उनके लिए आवश्यक है। सामाजिक बाघों ने प्रेम की परिभाषा अपने आप से लिखी है।
आप इस सरल भाषा को समझ ही रहे होंगे। ठीक है, तो आगे चलते हैं। और उसी दिन से उन्हें मरा हुआ मान लिया गया। बहुत पीछे छूट गए गांव में उधर अपनी डरी हुई आज़ादी में भागते हुए वे क्षण अपनी समस्याओं में नया जन्म ले रहे हैं। इस बीच कहीं अपने अपने मौन में दो माओं ने प्रार्थना की, हे भगवान, उनके भीतर के दो भाग दो इंसानों की तरह एक साथ रहे ताउम्र। प्रस्तुत काव्यांश में कवि प्रेम की परिणति को अभिव्यक्त करते हैं। कवि कहता है कि जिस दिन प्रेमी युगल ने रात के अंधेरे में अपना घर छोड़ा, उस दिन से ही उन्हें मरा हुआ मान लिया गया और वे अपने डर के साथ भागते हुए स्वतंत्र तो हुए, पर हर पल एक नई समस्या का उन्हें सामना करना पड़ा। कहने का तात्पर्य है कि भागने के पश्चात जो सामाजिक बंधन से वह मुक्त हो गए थे, स्वतंत्र हो गए थे, फिर भी उनकी उन्हें समस्याओं का सामना करना पड़ रहा था। इसी बीच कहीं अपने अपने मौन में दो माओं ने प्रार्थना की, हे भगवान, उनके भीतर के दो बाघ दो इंसानों की तरह एक साथ रहे ताउम्र। कि दोनों की माओं ने प्रार्थना की कि हे भगवान, दोनों की इच्छा रूपी बाघ का अंत हो और दोनों ही एक साथ इंसानों की तरह उम्र भर रहें और एक दूसरे का साथ दें। दोस्तों, आज हमारी apneapnebagh, जिसके लेखक leeladharjaguri जी हैं, की व्याख्या यहीं पे समाप्त होती है। अगर यह वीडियो आपको पसंद आए तो इसे जरूर लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।